दोस्तों, HIMGUARD ELECTRONICS में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछे गए दोस्तों की तरफ से कि सर जो TDS controller हम यूज़ करते हैं इसका फंक्शन क्या होता है, कितने तरह के TDS controller आते हैं, इनका अप्रोक्सीमेटली प्राइस रेंज क्या है और इसके साथ साथ इसको इनपुट और आउटपुट को हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। तो TDS controller का फंक्शन होता है कि जो पानी ro मेम्ब्रेन की आउटपुट से हमें प्योर मिलता है, अगर उसकी TDS 50 से नीचे हो तो उसकी TDS बढ़ाने के लिए हम TDS controller use करते हैं। और इसकी इनपुट और आउटपुट को कैसे आइडेंटिफाई करना है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो एक एरो का निशान लगा होता है, जिस तरफ को एरो का मुंह होता है वो आउटपुट होती है और जिस तरफ से बैक साइड होती है एरो की वहाँ से पानी एंटर करता है। यहाँ से पानी का मिक्सिंग की जाती है मेम्ब्रेन की आउटपुट से जो पानी निकलता है। और अगर दूसरी तरफ हम इसकी साइड में देखेंगे तो इस पर लिखा भी होता है कुछ TDS controller में कि इन साइड कौन सी है जहाँ से पानी की एंट्री होगी और आउटपुट कौन सी है, और ये है आपका एडजस्टर। अब एक क्वेश्चन और था कि क्या Metal में भी दोस्तों TDS controller आता है, तो उसके बारे में बताऊंगा।
दोस्तों अलग-अलग डिज़ाइन के TDS controller आते हैं। जैसे आप ये देख रहे हो तो इसमें लिमिट जहां आपने सेट कर दिया TDS controller को, उसके बाद नीचे वाला जो ओ-रिंग है उसको हम लॉक कर देते हैं। अब ये आगे टाइट नहीं होगा। और अगर आपने टाइट करना हो तो फिर पहले इसको अनलॉक करना पड़ेगा। इसमें नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है जो माइनस पेचकस के साथ हम TDS adjust करते हैं। इसमें भी पानी की इनपुट और आउटपुट किस तरह से देनी है वो स्पेसिफाई की होती है, इसके TDS controller के सरफेस पे लिखा होता है। जैसे आप पढ़ पा रहे होगे, एक तरफ इनपुट लिखा हुआ है इस तरफ और दूसरी तरफ आउटपुट पानी की जो फर्दर मेम्ब्रेन के प्योर वाटर के साथ हम मिक्सिंग करते हैं। ये TDS controller सबसे सस्ता, लेकिन इसमें एक्यूरेसी कम होती है, या तो बहुत ज़्यादा इससे TDS बढ़ जाती है या बहुत कम हो जाती है, तो ये बहुत कम यूज़ करते हैं। अब एक क्वेश्चन जो फाइनल क्वेश्चन था दोस्तों का कि क्या स्टील में या Metal बॉडी में भी TDS controller आते हैं, तो दोस्तों कुछ ब्रांडेड कंपनियां जो TDS controller बनाती है, लेकिन अमेज़न पे वो अवेलेबल नहीं है, मैंने चेक किया था। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि नेक्स्ट वीडियो में जो मेटालिक TDS controller हैं उनको आपके सामने लेकर आऊँ, क्योंकि उनकी लुक अच्छी होती है। और अगर आप हमारे चैनल पे नए सब्सक्राइब कीजिए HIMGUARD ro scale, ताकि आपको ro के रिलेटेड हर जानकारी मिलती रहे। Thank you.